Hello everyone, आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नए वीडियो में, तो दोस्तो हम एगराम स्राज में जब भी कोई पेमेंट बहुत चा तयार करते हैं, उसके बाद हमें चेक करना होता है कि वो पेमेंट बेनिफिसरी को मिला है या नहीं, तो पहले हम यह काम डेशबोर् मौझूद नहीं है, मिल नहीं रहा है अभी तक, तो आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या नया प्रोसेस के मादधम से आप यह ऑनलाइन पेमेंट स्टैटस को चेक कर सकते हैं, वह भी मेकर लोगिन से, तो आई यह वीडियो को शूरू करते हैं, लेकिन उस तो सब सब पहले हमें इंटरनेट ब्राउजर पे जाके, इग्राम स्रोज पूर्टल को ओपिन करना है, और इग्राम स्रोज पूर्टल में आने के बाद हमें मेकर लोगिन से लोगिन करना है, मेकर लोगिन में लोगिन करने के बाद, लेप्ट साइट पे देखिए, स्टेटस तो इस उप्षन पर हमें क्लिक करना है इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस साल का सारे वाउचर्स नंबर और एजन्सी का नाम एमाउंट और पेमेंट क्रेडिट हुआ है या नहीं इसका रिपोर्ट आपके सामने आ जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ क्रेडिटेट दिखा रहा है क्रेडिटेट मतलब बेनेफिसेरी के एकाउंट में पेमेंट क्रेडिट हो चुका है अक्नॉलेज का मतलब होता है कि आपका पेमेंट प्रोसेडियोर कम्प्रीट हो चुका है मतलब मेकर एंड चेकर लोगिन से डीस सी द्वारा साइन कि गया है अभी bank में credit होना बाकी है और यहां पर अगर initiated दिखा रहा है उसका मतलब है आपने अभी तक checker और maker इन में से किसी भी एक login से आपने अभी तक DSC द्वारा sign नहीं किया है तभी वह initiated दिखाएगा तो यहां पर इस procedure के मदद से आप इस साल का हर payment voucher को track कर सकते हैं कि वह beneficiary के account में credit हुआ है या नहीं लेकिन यहां पर एक चीस की कमी है जो पहले हम dashboard से report देखते थे वहां से हम voucher को download भी कर सकते थे excel में और उसको print करकर भी रख सकते थे लेकिन इस procedure से आप voucher को download नहीं कर पाएंगे और print भी नहीं कर पाएंगे सिर्फ आप payment का status देख पाएंगे कि वो beneficiary के account में credit हुआ है या नहीं या फिर कौन से stage में है यह सब आप track कर सकते हैं लेकिन कोई भी print out नहीं ले सकते हैं तो वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो इसको like किजिए share किजिए तो मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में